कौन है वो Pakistan का टिकटॉकर जो Rohit Sharma बनने की तमन्ना रखता है? जी हाँ, वो बंदा जिसने टिकटॉक पर अपनी बैटिंग की वीडियोस डालनी शुरू करी और वो इतना वायरल हो गया कि पीएसएल तक पहुंच गया। मतलब बैटिंग की वीडियोस आपने भी देखी होंगी, हर तरह के अजीबो-गरीब शॉट्स हमें देखने को मिलते हैं। अगर आप सोशल मीडिया यूज करते हैं, इंस्टाग्राम हो, टिकटॉक हो, इन पर रील्स बहुत चलती हैं और इन रील्स में हमने बड़े अजीबो-गरीब शॉट, वो पीछे इस तरह स्कूप मारते हुए ऐसे, मतलब न जाने किस किस तरह के शॉट्स आते हैं। लेकिन बहुत सारे जेन्युइन प्लेयर्स भी होते हैं जो अपने शॉट्स लगातार डालते रहते हैं और काफी फेमस भी होते हैं, जस्ट because उनका प्लेइंग स्टाइल काफी अग्रेसिव होता है, लोगों को पसंद आता है। कुछ ऐसा ही हुआ Khawaja Nafay के साथ। Khawaja Nafay जो कि टिकटॉक के स्टार हैं Pakistan में, उनकी वीडियोस इतनी वायरल होने लगी कि वो वायरल होते होते बीपीएल तक पहुंच गई, बांग्लादेश प्रीमियर लीग तक पहुंच गई। वहां उनका बुलावा आ गया, वहां उनका सिलेक्शन हो गया और उनको मैचेस खेलने का मौका भी मिल गया। हालांकि वहां वो परफॉर्म नहीं कर पाए, तीन मैच खेला उन्होंने, कुछ पंद्रह रन उन्होंने बनाए और जितना इंप्रेसिव उनका, उनकी वीडियोस लग रही थी उतनी इंप्रेसिव उनकी परफॉर्मेंस निकल करके नहीं आ पाई। तो लोगों ने कहा कि भाई वीडियोस में प्लान करके आसान होता है मारना, अगर आप इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर या किसी ऐसे प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हो तो वहां थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो खैर वो बीपीएल में नहीं चल पाए, वापस से Pakistan आ जाते हैं। लेकिन यहां पर उनका किस्मत कनेक्शन हो जाता है। किस्मत कनेक्शन इसलिए कह रहा हूं मैं क्योंकि QuettaGladiators के जो थ्रो डाउन स्पेशलिस्ट लियाकत खान हैं, वही उनके कोच होते हैं और वो उनको क्वेटा में ले लेते हैं। मतलब जाहिर सी बात है, जब आपके कोई करीबी, आपके कोई कोच अगर किसी टीम में है तो वो चाहेंगे और वो जानते हैं आपको। जस्ट because आप बीपीएल में तीन मैच नहीं चले, इसका मतलब ये नहीं है कि आपके अंदर हुनर नहीं है। जरूर उन्होंने हुनर देखा होगा और इसीलिए उन्होंने उनको टीम में बुलाया, टीम में रखा। और जैसे ही वो हारिस रऊफ और शाहीन शाह अफरीदी के सामने बल्लेबाजी करने आए, ओहो हो, मतलब सब देखते रह गए। अब लोग सिर्फ इंतजार कर रहे हैं कि अगली बार कब नाफे बैट लेकर के क्रीज पर उतरेंगे, कोई भी बॉलर हो, क्योंकि जो कॉन्फिडेंस उनका था जब लाहौर में घुस करके शाहीन और हारिस को उन्होंने कूटा है, उसके बाद उस लड़के का कॉन्फिडेंस दिख रहा है जो महज बाईस साल का है। वो बाईस साल का लड़का, उसने दिखा दिया कि जो पोटेंशियल उसके अंदर है वो किसी को भी कूट सकता है। मतलब जब अपने ही देश के इंटरनेशनल लेवल के गेंदबाज को नो लुक शॉट मारता है तो लोग पूछते हैं कि भाई ये है कौन, और इनका नो लुक शॉट बहुत चर्चा में है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे थे, वहां पर भी मीडिया ही पूछ रही थी कि ये आप कैसे कर लेते हैं, ये नो लुक शॉट के क्या मतलब मसला क्या है। तो उन्होंने कहा कि देखिए ऐसा कुछ नहीं है, मेरा, मेरे जो कोच हैं उन्होंने मुझसे कहा कि अपने शॉट पर इतना कॉन्फिडेंट रहो कि तुम्हें बॉल देखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी वो जा कहाँ रही है। जैसे बॉल आती है उसको हिट करो और इतना कॉन्फिडेंट रहो उस शॉट पर कि तुमको पता होना चाहिए बैट से लगते ही कि वो सिक्स गई है, तो उसको देखने की जरूरत नहीं है। मैं इसको लगातार प्रैक्टिस करता रहता हूँ, लगातार कोशिश करता रहता हूँ और इस वजह से मैं बेहतर हो गया हूँ। फिर उनसे पूछा गया कि अच्छा ये बताओ तुम्हारा फेवरेट प्लेयर कौन है, तो वो कहते हैं Rohit Sharma.
जी हाँ, Rohit Sharma, और उनके अंदाज में बहुत Rohit Sharma दिख भी रहा था। उन्होंने कहा Rohit Sharma, फिर विराट कोहली का भी नाम लिया कि ये मुझे बहुत पसंद है, इनको देख करके मैं बड़ा हुआ हूँ। और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि जब बाबर खेलने आ गए, जब बाबर ने डेब्यू कर लिया तो मैं बाबर को देखने लगा और बाबर को देखते देखते बाबर ने बहुत सारे रन बनाने शुरू कर दिए, तो फिर मैंने बाबर को भी फॉलो करना शुरू कर दिया, तो बाबर ही मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। इससे मुझे वो मानस लेबुशेन का वो कॉन्वर्जेशन याद आ गया जो उनके टीममेट्स उनसे पूछ रहे थे कि जी तुम्हारा फेवरेट प्लेयर कौन है, तो मानस ने उस टाइम कह दिया था कि एबीडी और हाशिम आमला। तो उन्होंने कहा था कि नहीं नहीं, अगर ऑस्ट्रेलिया से खेलना है तो स्टीव स्मिथ बोलना पड़ेगा। फिर उसके बाद वो घबरा गए, उन्होंने बोला हाँ स्टीव स्मिथ भी पसंद है मुझे। तो बाद में खैर पता चला कि उनके साथ प्रैंक हो रहा था, लेकिन यहाँ पर भी शुरू में रोहित और विराट का नाम लिया और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि बाबर, क्योंकि वो बाद में खेलना उन्होंने शुरू किया था तो बाबर भी मुझे उतना ही पसंद है। खैर बाद में जब उनसे ये पूछा गया कि आपका मोटिवेशन क्या है, तो उन्होंने बताया कि जब मैदान में मैं आ रहा होता हूं तो मैं अपनी खुद की वीडियोस देखता हूं, क्योंकि मुझे अपने शॉट्स बहुत पसंद हैं। तो मैं जब वीडियोस देखता हूं तो मुझे लगता है ये बहुत प्रॉपर शॉट मैंने मारा था, कुछ ऐसा ही जा करके मैदान में ट्राई करूंगा। तो मैं उतरने से पहले अपनी वीडियोस देखता हूं और वीडियोस को देख कर काफ़ी मोटिवेट हो जाता हूं और उसके बाद मैदान में उतर करके उन्हीं शॉट्स को ट्राई करता हूं और मैं कॉन्फिडेंट रहता हूं कि मैं मैदान में भी वो काम कर सकता हूँ। तो मतलब आप सोचिए, एक वो लड़का जिसके कुछ छप्पन हजार फॉलोअर्स थे जब वो वीडियोस लगातार बनाया करता था, और जब उसको उस वीडियोस की वजह से जो फेसबुक और ट्विटर और फेसबुक और टिकटॉक पर डाला करता उसको बीपीएल में बुलाया गया। बीपीएल में बुलाने के बाद वो परफॉर्म नहीं कर पाया, तो फिर उसको उसके कोच की वजह से पीएसएल में मौका मिला और पीएसएल में फिर उसने लाहौर में घुस करके लाहौर को हराया है। और ये काम पहली बार हुआ है कि क्वेटा ने लाहौर में घुस करके लाहौर को हराया है। तो खैर ये जो नाफे हैं, देखते हैं कि आगे अपनी टीम के लिए कितना नफ़ा बन के आते हैं, आगे किस तरह से पीएसएल में परफॉर्म करते हैं। क्या ये एक रात वाली जो चांदी होती है वो है, या फिर ये आने वाले दिनों में भी उतना ही चमकेंगे। खैर आपको क्या लगता है, क्या नाफे Pakistan के अगले स्टार हैं? क्योंकि हमने देखा है इस तरह के पिछले सीजन में भी साइम अयूब को आते हुए, लेकिन इंटरनेशनल में ना परफॉर्म करते हुए। खैर अभी बहुत अर्ली है, शायद साइम अयूब को भी मौके मिलेंगे तो वो भी बहुत अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। तो देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा कि आगे आने वाले मैचेस में किस तरह से नाफे परफॉर्म करते हैं। क्या आपको लगता है कि नाफे की ये परफॉर्मेंस जारी रहेगी, और क्या आपने भी नाफे की परफॉर्मेंस उतनी ही इंजॉय करी? अगर हाँ तो मुझे अपने राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।